नमस्ते इससे पहले भी मैं आया था फेस्बुक लाइव में लेकिन शायद साउंड का प्रॉब्लम था इसके लिए मैं फिर से आया हूं सबसे पहले I would like to wish everyone इस छुटी में आपने सब अपने परिवार के संग बिताया होगा अपने फैमिली के संग बिताया होगा I want to again wish everyone of you all हमने ADC के तरफ से छुटी अनॉंस्मेंट किया for our new year for Gorilla हमें लगा कि अगर हम ADC में रहेकर अपना ही कल्चर को हम प्रमोट नहीं करेंगे अपना ही एतिहास को हम प्रमोट नहीं करेंगे अपना ही आइडेंटिटी को हम प्रमोट नहीं करेंगे तो इसका अच्छा मेसेज नहीं जाता है इसी के लिए इस बार हमने अपने बुईसू के लिए बीजू के लिए संगरायन के लिए सॉंकरायन के लिए पोईला बोईशार के लिए गरिया के लिए हमने holiday अनौंस किया हमें लगा कि अगर हमारे EDC के भी जो workers हैं वो अपने family के संग इस अच्छे तियोहार के time समय बिताएंगे तो एक तब भी बढ़ेगा थांसा भी बढ़ेगा और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है I am very happy that बहुत सालों के बाद पहले बार इतने अच्छे तरीके से हमारा बुईसू, बीजू, हमारा चरोबा, हमारा गोरिया इतने अच्छे तरीके से हुआ है एक जगे में नहीं हर जगे में इस बार हमने हर जोनल और सब जोनल को हमने एक एक लाक रुपया दिया 44 सब जोनल से हमने 44 लाक रुपया दिया कि आप अपनी एरिया में अच्छे तरीके से अपना बुईसू और अपना संक्रान, संग्रायन और गरिया करें अगले साल अगर ठीक रहा तो हम एक नहीं हर सब डिविजिन को तीन-तीन लाग देंगे क्योंकि जब हम अपना कल्चर, अपना त्योहार को, फेस्टिवल को हम सेलिब्रेट करते हैं तो हम एक मैसेज भी भेज रहे हैं कि हमारा एक एतिहासिक त्रिपुरा बहुत पुराना राज्य है, बहुत पुराना देश था और हमारा एक एतिहास है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए not only in Thripura but across the Northeast and across India हमारा ये जो state है इसका बहुत पुराना culture है और ये एतिहासिक culture को हमें खोना नहीं है हाँ नया जमान आ रहा है हमें नया technology को accept करना चाहिए लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि हम अपना अस्तित्व अपना इतिहास अपना culture और अपना सोच को बदल दे second चीज है मैं यहां में I've come for Facebook live and मैं दो या तीन चीज बोलना चाह रहा था सबसे important बात है कि बहुत लोगों ने मुझे कहा है कि महराज या बुबागरा प्रद्योत आप आने वाले दिन में क्या करेंगे मैं सबको एक बात बहुत clearly बोलना चाहता हूँ एक बहुत clear policy निकल रहा है सामने सबको दिखाई पड़ रहा है कि तिप्रा मौथा को और अपने तिप्रासा को कैसे divide किया जाए divide आदमी लोग तीन तरीके से कर सकते हैं एक होता है direct divide जो आप किसी के खिलाफ प्रोपगेंडा करके करते हो पैसा देके करते हो कहीं में conspiracy शडियंत्र करके करते हो और जो आज देखा जा रहा है कि बहुत जगे में अपने ही अपने ही तिप्रासा को लेकर तिप्रासा को divide करने का कोशिश किया जा रहा है लेकिन मैं अपने पूरे तिप्रासा को especially जो हमारे young generation है मैं आपको बोलना चाहता हूँ यह पुराना त्रिप्रा नहीं है यह एक नया त्रिप्रा है this is a new त्रिप्रा हम लोग इतने आसानी से बेखूफ नहीं होने वाले है तो जो लोग हमें divide करके divide and rule करके हमारे उपर राज फिर से करना चाहते हैं जैसे हो रहा था उनसे आपको बच के रहना है मैं अपने तिप्रा मौथा के leaders को भी बोल रहा हूँ मुझे थोड़े दिन पहरे एक message आया था आप अगर उजेंता पैलेस में आमने सामने बुबागरा के हो या selfie में आते हो या मेरे संग इधर उधर घूमते हो इसका ये मतलब नहीं है कि आप leader है आप leader तभी है जब आप आपका खुद का कामी आपका खुद का गाउं आपका खुद का ब्लॉक आपको स्विकार करे कि आप leader है आपने दोफा के लिए काम किया है अगर आपको लगता है कि आप महराजा के सामने आसपास घूमके आप अपने लोगों को बोलेंगे क्योंकि मैं महराजा का आदमी ऐसा आप लीडर नहीं बन सकता अगर आपको लीडर बनना है तो पहले अपने कामी में अपने ब्लॉक में साधारन वारियर बन के काम करो वियाईपी कल्चर को छोड़ो और जब इलेक्शन का टाइम आएगा तो टिकेट उनी को मिलेगा जो लोकली ब्लॉक से काम कर रहा था आपको टिकेट नहीं मिलने वाला है क्योंकि आप महाराजा के आमने सामने घुमते हो और आपका सेलफी आता है या फोटो आता है पहले अपनी एरिया में काम करो काम का नतीज़े निकालो और उसके बाद आप आकर दोफा के लिए लीट करने के लिए बात करो सबसे पहले हमको वर्कर बनना है वारियर बनना है थांसा को तोड़ने के लिए बहुत कॉंस्परिसी चल रहा है आज भी मैंने देखाया कि कहीं में जॉइनिंग हुआ है ठीक है जाना है अब जाइए लेकिन जो लोग आज से एक साल पहले दो साल पहले तिप्रा लैंड डिमान कर रहे थे आज उसी पार्टी में जाकर जॉइन कर रहे हैं जिसने बोला है कि तिप्रा लैंड हो बेना उस पार्टी में जॉइन करना जो तिप्रा लैंड को मानता ही नहीं स्विकारी नहीं करता है वो बहुत बड़ा धोका है अपने दोफा के साल अगर आप अपने पार्टी में खुश नहीं हो घर में बैठ जाओ अगर आप अपने नेता से खुश नहीं हो घर में बैठ जो आपका सम्विधानिक अधिकार को ही स्विकार नहीं करता जो कहता है कि आपका जो डिमांड है वो हम कभी होने नहीं देंगे उसी पार्टी में जॉइन करने से आप अपने दौफा के सांग गद्दारी कर रहे हूँ मैं आपको एक एक एकजांपल देता हूँ बहुत एरिया में बहुत लोग शायद अपनी लीडर से खुश नहीं है इसका ये मतलब नहीं है कि आप दूसरे पार्टी में जाओ जहां में आपका तीप्रा लैंड या ग्रेटर तीप्रा लैंड का डिमांड कोई माननी के लिए हाँ बहुत टाइम मैं अपने देश के गवर्मेंट से खुश नहीं हूँ कभी कभी मैं शायद हमारे प्राइम मिनिस्टर के पॉलिसी से खुश नहींूँ इसका ये मतलब नहीं है कि मैं पाकिस्तान जाकर हाथ मिलाओ हिंदूस्तान को गवर्मेंट को नीचे दिखाने के यह एक पॉलिसी होता है आप अंचुरिक पार्टी से खुश नहीं इसका यह मतलब नहीं कि आप उस पार्टी में जॉइन करें जहां में आपका ग्रेटर तीप्रलाइन या तीप्रलाइन का डिमांड को कभी भी स्विकार नहीं किया जाएगा आप आज लीडर कैसे बने हो आप लोकली लीडर कैसे बने हो आप इसके लिए बने हो क्योंकि आपने अपने लोगों को बोला है कि हम आपका ग्रेटर तीप्रलाइन या तीप्रलाइन डिमांड को सेंटर तक ले जाएगे लेकिन आप उसी पार्टी में जॉइन करोगे जो वो डिमांड को मानता ही नहीं तो आपका अपने दोफा के संग धोका ही तो हुआ सच बात बोल रहा हूँ आज मुझे देख लो मैंने नाशनल पार्टी छोड़ा कॉंग्रेस क्यों क्यों कि मैं अपने लोगों को जूट नहीं बोल सकता था आज मेरे पास भी बहुत ओफर आया है नाशनल पार्टी जॉइन करने के लिए आज मेरे पास भी बहुत ओफर आया है अच्छे अच्छे पोस्ट में जाने के लिए आज मेरे पास में बहुत ओफर आया है आराम से जिन्दगी बिताने के लिए लेकिन मैं आज भी अपना लिए नहीं सोच कर अपना तीप्रासा के लिए फाइट कर रहा हूँ मुझे भी सब कुछ मिल सकता है मुझे भी प्रॉपर्टी मिल सकता है मुझे भी पद मिल सकता है तभी भी मैं आज अपने बारे नहीं सोच कर हमारा next generation है उसके बारे सोच रहा हूँ और मैं compromise नहीं करूँगा मैं अभी तक जो कहा है मैं आज फिर से कहने वाला हूँ जब तक हमको हमारा writing में हमारा constitutional solution नहीं मिलता है तब तक हम कोई भी national party के संग alliance नहीं करेंगे अगर कोई national party ने हमको writing में हमारा demand स्विकार नहीं किया तो ये छोटा सा चिकॉन सा तिप्रा मौथा पार्टी अकेला लड़ेगा लेकिन आप सब तिप्रा सको especially youth को मैं बोल रहा हूँ मैं fight क्यों कर रहा हूँ मैं किसके लिए fight कर रहा हूँ आपको मैं क्यों appeal करता हूँ fight करने के लिए next generation के लिए मैंने sacrifice क्यों किया है जिनका जिन्दगी जाना था उनका जिन्दगी तो गया आराम से गया लेकिन आज अगर हम लोग एक नहीं हुए आज हम लोग एक आवाज में हमने दिल्ली में बात नहीं किया as the prasa as the prasa आप जितेंदर चोधरी हो सकते हो आप रेभती तुरुपड़ा हो सकते हो आप जिश्नु करता हो सकते हो आप प्रद्योत मानिकी हो सकते हो लेकिन अगर आज हम लोग दिल्ली जाकर अपना आवाज एक आवाज एक प्लाटफॉर्म में हमने दिल्ली को नहीं बोला कि तीप्रासा का प्रॉब्लम बहुत खराब है तब हमारा सेलूशन कभी नहीं मिलेगा एक बार अपना पार्टी के बारे नहीं अपने जाती के बारे सूचो और बहुत लोग एक अवाब फ्हलाता है कि प्रद्योत मानिक्य बिंगॉली के खिलाफ gray मैं आज तक मैंने बंगाली के खिलाफ मैंने कुछ नहीं किया है ना करोगा मैं भी हिंदू हूँ बहुत लोग बोलते हैं कि आप हिंदू बंगाली के खिलाफ हैं मैं भी हिंदू हूँ और मैं हिंदू बंगाली के खिलाफ कभी नहीं जा सकता लेकिन मैं ऐसा हिंदू हूँ जो मुसल्मान को भी प्यार करता है मैं ऐसा हिंदू हूँ करने के लिए नहीं और ऐज ए हिंदु मैं क्यों बिंगुली के खिलाब जाऊंगा आपने बहुत लोगों को चांस दिया आपने और उन लोगों को चांस दिया जो बिंगुली से सच्पलasında अफरत करते थे आपने उनको नेता बनाया आपने उनको मंतरी बनाया और जो परिवार ने बिंगोली लैंग्विज को सम्मान दिया जो परिवार ने बंगलादेश में जब अत्याचार हो रहा था हमारे बंगाली हिंदू के साथ उनको पना दिया तृपरा में आप उन्ही के लोगों को उनीके family के सदस्य को बोल रहेंगे communal यह पूरा प्रोपगांडा है यह पूरा प्रोपगांडा है कि हमें एक दूसरे से अलग करने के लिए ऐसे प्रोपगांडा में आप मत आईए आज मैं जो अपने लोगों के लिए fight कर रहा हूं तीप्रासा के लिए मैं आपके नहीं बोल रहा हूं कि आपको चैन से जीने नहीं देंगे मैं सिर्फ यह बोल रहा हूं कि हमें हमारे तीप्रासा को constitution के अंदर जो और power है और समयधान के अंदर अधिकार है वो दीजिए मैं एक महराजा बीर बिक्रम जैसा आधूनिक तुरुपरा बनाना चाहता था मैं महराजा बीर बिक्रम जैसे एक आधूनिक तुरुपरा का सोच रखता हूँ आज भी जहां में हम सब शांती से जिये जहां में हमारा constitutional right भी बढ़े और आपका constitutional right कोई नहीं चीने लेकिन ये politics ने ये politics के गंदेय राजनिती ने हमें दूर किया है मैं election जब भी होगा मैं अपने पूरे YTF warriors को TWF warriors को और तीप्रा मौथा के senior leaders को एक बात बोलना चाहरा हूँ मैं ready हूँ और मैं ready इसके लिए हूँ क्योंकि मैं अपने लोगों को धोका नहीं दे सकता मैंने आपको एक commitment दिया है और मुझे अपने लिए अब कुछ नहीं चाहिए मैं आप लोगों को धोका नहीं दे सकता है इसके लिए I am ready for the one last right और जो लोग मौथा में नहीं आना चाहते हैं और जो लोग IPFT से दूसरे party में जोइन कर रहे हैं मैं आपको सिर्व एक बात बोलना चाहता हूँ मेरे YTF को बोलना चाहता हूँ बुरी बुदल को आप जाके मिलिए समझाईए और एक सांग होने का कोशिश कीजिए मैं अपने IPFT के लोगों को बोलना चाहता हूँ आप लोग भी मेरे सांग आईए एक पार्टी दोनों बन जाते हैं अलग अलग पार्टी बनके एक दिमान रखने से क्या फाइदा दोनों एक पार्टी बन जाते हैं सब को कुछ मिलेगा तीपरासा को कुछ मिलेगा आप कब तक मंतरी रहोगे आप कब तक MLR रहोगे एक बार अपने लोगों के बारे बात करो लोगों का प्यार, लोगों का आशिरवाद अगर हमारे संग रहा तो 70 साल के बाद एक मौका मिलेगा इस बार हमको अपना कोजिशन रखने के लिए मैं आपको लास्ट चीज बोलना चाहता हूं इस गर्मी के टाइम में मेरे YTF ने सब गाउं गाउं कामी कामी जाकर पानी डिस्टिब्यूट किया जहां तक मेरे पास रिपॉर्ट है रिपॉर्ट में आया है कि हमने अभी तक एक लाक बारा हजार लीटर पानी डिस्टिब्यूट किया एक लाख बारा हजार लीटर पानी, मतलब कि अल्मोस्ट दो लाख बोतल पानी हमने हर घर में पानी पीने के लिए दिया है मुफ्त में दिया है, अपने पॉकेट से दिया है, YTF ने दिया, क्यों? क्योंकि YTF का काम दोभा के लिए है और मैं अपने senior leader से एक बात बोलना चाहता हूँ, हमेशा senior junior से को सिखाएगा वो दरकार नहीं है, हमेशा youth senior को देखकर काम करेगा नहीं, कभी-कभी senior को भी youth को देखकर काम करना चाहिए, कभी-कभी senior को भी देखना चाहिए कि आज का youth कितना committed है और हमारे senior लोग को भी ये बा message है, I am ready to fight for my people, मैं ने आज तक धरम का राजनीती नहीं किया है, मैंने आज तक नहीं देखा कि कौन मुसल्मान है, कौन Christian है, कौन Buddhist है, कौन Hindu है, मैंने हमेशा त्रुप्रा का भला चाहा है, मेरा ये fight अपने तीप्रासा के constitutional right के लिए है, किसी का constitutional right छीनने के लिए नहीं है, और मैं अपने बंगाली भाई को बोलना चाहता हूँ, बेहन को बोलना चाहता हूँ, जो लोग आपको बोलते थे go back, वही आज आज आपके, वही लोग बोल रहे हैं कि मैं खराब हूँ, मैंने आज तक नहीं कहा कि आपको स्कूल में भरती मत करो, मैंने आज तक नहीं कहा क कि आपको नौकरी नहीं दो मैंने सिर्व ये कहा कि हमारे स्कूल को ठीक कर दो हमने सिर्व ये कहा कि हमारे हॉस्पिटल को ठीक कर दो हमने ये कहा कि हमारे रास्ते जो हमारे तीप्रासा गाउं में उसको ठीक करो हमने सिर्व ये कहा कि हमारे गाउं में पानी दे दो मैंने कभ लेकिन आपका भी राइट कभी छीनूंगा नहीं जब तक मुझे राइटिंग में गवर्मेंट इंडिया अशॉरंस नहीं देता है यह नाशनल पार्टी अशॉरंस नहीं देता है कि इस डिमांड का इस मुव्मेंट का constitutional solution नहीं होगा तब तक मैं अकेला लड़ूँगा मैं जानता हूं कि कोई नेता रहे या ना नेता रहे पब्लिक मेरे साथ है आपका प्यार आपका आशीरवाद मेरे उपर रखिये और मैं रेडी हूं मर जाओंगा लेकिन अपने लोगों से अपने भाईयों से उसमें सब हैं सब हैं कभी गद्दारी नहीं करोंगा I love all of you Belae Belae Nohan Bayi Kulumka